आप देखरे हो ख़वर एक्सपर्ट और मैं हूँ शिवानी किसानों के आंदोलन को आज 82 दिन हो गए हैं लेकिन किसानों का जोश कम होने की बज़ाई बढ़ता जा रहा है ऐसे में किसानों ने अपनी रण नीती में बदला भी शूर कर दिया है किसान अपनी मांग बनमाने के लिए दिल्ली की सीमा उपर बैटी है लेकिन सरकार ना तो उनकी आंदोलन पर ध्यान दे रही है और ना ही उनकी मांगों पर सर्दी शुरू होने से पहले शुरू हुआ इंदोलन अब गर्मी की सीजन के ओर बढ़ता जा रहा है किसानों ने साफ एलान कर दिया है कि गर्मी हो या सर्दी आंदोलन में नर्वी नहीं आई बढ़ते आंदोलन को देखते हुए अब किसान गाओं गाओं शहर शहर पंचायत कर रहे हैं इसके साथ ही किसानों ने कई कारिकर्मों का भी आयोजन किया है लेकिन अब 16 फरवरी यानि आज किसान सर छोटू राम की जैनती के अफसर पर सब किसान एक जुट दिखाई देंगे वहीं किसानों ने 18 फरवरी को रेल रोकने अभियान चलाने का फैसला किया है जिसको देखते हुए रेल पट्रियों पर थमी रहेंगी किसान आंदोलन को तीन महीने हो गए है इस आंदोलन को देश से लेकर विदेशों तक समर्थन मिल रहा है यह तक कि कॉंग्रेस तो सड़क से लेकर संसर तक अन्य दाताओं के मुद्दों पर मोधी सरकार को घेर रही है जहां रावल गांदी मार्च निकाल कर किसानों का साथ दे रहे हैं वहीं प्रियंका गांदी पंचायत में मोधी सरकार के लिए कड़वी शब्द निकाल रही है वहीं कृशी कानून पर भारतिय यूनियन नेता राकेश्ट कैत ने चेतावनी देती हुए कहा कि सरकार जादा दिमाग खराबना करे अभी तो किसान ने कानून वापसी का नारा लगाया है गद्दी वापसी का नारा नहीं लगाया इसलिए केंद्र हमारी बात मान जाए आप बनाते रहें चलाते रहें जो करना है करो लेकिन आप हमारे काम करते रहो सरकार किसी की भी हो हम सरकार से किसानों की पॉलिसी पर बात करेंगे अब राकेश टकेट ने तुछे ताफ नहीं दे दी है लेकिन क्याब सरकार अभी भी अपने पुराने रुख पर कायम रहेगी या फिर किसानों की मांग पर गौर करेंगे ये तो समय आने के साथ ही पता चलेगा आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले और अपने चैनल ख़वर एक्सपर्ट को सब्सक्राइब करना भी ना भूले धन्यावाद क्या आपका बिजनेस नहीं चल रहा क्या आपके पास कोई ग्राहक नहीं आ रहा तो घबराईए मत टोमिंडर एप आपको रोजगार की 100% गारंटी देता है साथ ही सर्विस भी वो भी घर बैटे अगर आप किसी प्रकार के सर्विसमेन है जैसे इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, कार्पिटर, फ्रिज रिपेरर, एसी रिपेरर, वसिंग मसीन रिपेरर, मेकैनिक वगेरा तो आप टोमिंडर एप में सर्विस प्रोवाइडर में रजिस्टर हो जाएए और उसके बाद आप भी पैसा कमाईए, वो भी हर बुकिंग पर तो डाउनलोड कीजिए अभी टोमिंडर एप साथ ही अगर किसी व्यक्ति को किसी भी प्रकार की सर्विसेज की आप शेकता हो तो यूज एज कस्टूमर में लॉगिन कीजिए और घर बैटे पाएं हर प्रकार की सर्विसेज तो सही है ना टोमिंडर रोजगार भी और सेवा भी तो देर किस बाद की अभी डाउनलोड कीजिए टोमिंडर एप